हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपका अपना यूट्यूब चैनल Ab Padhega India में। आज हम लेकर आए हैं आपके लिए Current affairs का पार्ट फोर, जो कि जिसमें कि हमने तेईस जून से लेकर तीस जून तक के सारे Current affairs को कवर किए। अगर आपने पिछले के तीन वीडियोज नहीं देखे हैं तो आप जाके प्लेलिस्ट से देख सकते हैं। इस चार वीडियो देखने के बाद आपके जून मंथ के सारे Current affairs कंप्लीट हो जाएंगे और आने वाले सारे exams के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण हैं। तो अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन दबा दीजिए ताकि सारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। तो आइए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है हमारा, किस भारतीय टेनिस खिलाड़ी को ITF world tennis the player men's panel में शामिल किया गया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, यानी निकी पुनाचा को। ठीक है, अगर हम बात आईटीएफ की कर लेते हैं तो आईटीएफ क्या है? इंटरनेशनल टेनिस फेडरेशन। ठीक है, इसकी स्थापना उन्नीस सौ तेरह ईस्वी में हुई है और इसका जो हेडक्वार्टर है वो यूके लंदन में है। क्लियर है? चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस इंटरनेशनल ओलंपिक डे कब मनाया जा गया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, यानी तेईस जून को मनाया गया है। अगर हम इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी की बात करते हैं तो इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी का गठन अठारह सौ चौरानवे ईस्वी में किया गया है और इसका जो हेडक्वार्टर है वो है लुसाने स्विट्जरलैंड में। ठीक है, जून मंथ के जो सारे इंपॉर्टेंट डेज हैं उसको मैंने पिछले वीडियोज में इनलिस्ट कर रखा है। अगर आपने नहीं देखा है तो आप जाके पीछे के वीडियोज में देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, किस बैंक ने निकारागुआ की सरकार के लिए बीस दशमलव एक जीरो मिलियन डॉलर की लाइन ऑफ क्रेडिट यानी एलओसी विस्तृत की है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, यानी एग्जिम बैंक। एग्जिम बैंक की बात करते हैं तो एग्जिम बैंक को बोला जाता है export import bank of India, जिसका गठन उन्नीस सौ बेरासी ईस्वी में किया गया था और जिसका हेडक्वार्टर कहाँ है? मुंबई में है। अगर हम निकारागुआ की बात करते हैं तो इसका, इसकी जो कैपिटल है वो है मानागुआ और यहाँ के जो राष्ट्रपति हैं उनका नाम है डेनियल ऑर्टेगा। क्लियर है? चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, legend of Suheldev the king who saved India release किया गया है, इस पुस्तक के लेखक कौन है? तो इस पुस्तक के जो लेखक हैं वो हैं अमीश त्रिपाठी, यानी ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन है हमारा, कौन से देश में डीकार्बोजेनिक ट्रांसपोर्ट इन इंडिया परियोजना शुरू करेगा? मतलब इंडिया में डीकार्बोजेनिक ट्रांसपोर्ट इन इंडिया परियोजना कौन शुरू कर रहा है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, यानी ये नीति आयोग के द्वारा शुरू किया जा, जा रहा है। अगर हम बात नीति आयोग की करते हैं तो नीति आयोग का गठन एक जनवरी दो हज़ार पंद्रह को हुआ था। अभी तत्कालीन इसके जो सीईओ हैं वो हैं अमिताभ कांत और यह भी इसके उपाध्यक्ष जो हैं वो हैं राजीव कुमार।
क्लियर है? नीति का फुल फॉर्म होता है national institute for transforming India. अगला क्वेश्चन है, ब्लूमबर्ग बिलियनियर्स इंडेक्स के मुताबिक मुकेश अंबानी विश्व के कौन से अमीर व्यक्ति बने हैं? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, यानी मुकेश अंबानी जो है वो नाइन्थ नंबर के अमीर व्यक्ति बने हैं। अगर हम पहले नंबर की बात करते हैं तो फर्स्ट नंबर पे है जेफ बेसोज, जेफ बेजोस, दूसरे नंबर पे है बिल गेट्स। क्लियर है? अगर हम ब्लूमबर्ग की बात करते हैं तो ब्लूमबर्ग अमेरिका की एक निजी कंपनी है जिसका गठन उन्नीस सौ इक्यासी ईस्वी में हुआ है और इसका हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क में है। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, किस बैंक ने पंजाब एवं महाराष्ट्र को कोऑपरेटिव बैंक लिमिटेड पीएमसी के ग्राहकों के लिए निकासी सीमा बढ़ाकर एक लाख रुपए कर दिया है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी आरबीआई। अगर हम आरबीआई की बात करते हैं तो आरबीआई का गठन उन्नीस सौ पैंतीस में किया गया है, इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है। अभी इसके जो गवर्नर हैं वो ट्वेंटी फिफ्थ नंबर वाले गवर्नर हैं जिनका नाम है शशिकांत शक्तिकांत दास। क्लियर है? और ये पहले कितनी सीमा थी? ये पहले सीमा थी पचास हजार, जिसको बढ़ाकर अब कितना कर दिया गया है? एक लाख रुपए कर दिया गया है। अगला क्वेश्चन है, किस देश ने सस्ती दरों पर कम आय वाले देशों के निमोनिया वैक्सीन की आपूर्ति करने के लिए यूनिसेफ के साथ समझौता किया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, यानी भारत। अगर हम बात यूनिसेफ की करते हैं तो यूनिसेफ का जो फुल फॉर्म है वो है United Nation Children Education Fund, जिसका गठन उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी में किया गया है और यूनिसेफ का जो हेडक्वार्टर है वो न्यूयॉर्क में है। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, फेसबुक ने किस स्वीडिश मैपिंग कंपनी का अधिग्रहण कर लिया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, यानी मैपिलरी का किया है। अगर हम बात फेसबुक की करते हैं तो फेसबुक का गठन दो हज़ार चार ईस्वी में हुआ है। ठीक है, इसका जो हेडक्वार्टर है वो कैलिफोर्निया यूएसए में है और अभी इसके सीईओ कौन है? मार्क जकरबर्ग हैं। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है, राजेंद्र गोयल का निधन हो गया है, वह कौन थे? तो ये एक क्रिकेटर थे, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। और इनसे एक चीज याद याद रखिएगा, दो हज़ार सत्रह में बीसीसीआई के द्वारा राजेंद्र गोयल को CK Naidu life time achievement award से सम्मानित किया गया था। अगला क्वेश्चन है, केन्या ने किस देश को हराकर संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद यूएनएससी में अफ्रीकी सीट जीती है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, यानी उसने जिबूती को हराकर अफ्रीकी सीट जीती है। देखिए यूएनएससी में सिर्फ एक ही सीट थी और यह अब केन्या ने जीत ली है। अगर हम बात यूएनएससी की करते हैं तो यूएनएससी क्या है? यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल, ठीक है, जिसका गठन उन्नीस सौ पैंतालीस में किया गया है और इसका जो हेडक्वार्टर है वो न्यूयॉर्क में है। ठीक है, अगर हम बात केन्या की कर लेते हैं तो केन्या की जो राजधानी है वो नैरोबी है।
क्लियर है? चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने ओला इमरजेंसी सेवा का अनावरण किया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, यानी तमिलनाडु के द्वारा ये किया गया। अगर हम तमिलनाडु की बात करते हैं तो यहाँ के सीएम का नाम है के पलानीस्वामी, यहाँ के गवर्नर हैं बनवारी लाल पुरोहित, यहाँ लोकसभा में उनचालीस सीट है और राज्यसभा विधानसभा में दो सौ चौंतीस सीट है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने प्ले लिटिल स्टडी लिटिल योजना शुरू की है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, यानी ये त्रिपुरा के द्वारा शुरू किया गया है। ठीक है, इस योजना के तहत छात्रों को ऑडियो और वीडियो गतिविधियों के साथ साथ एसएमएस या व्हाट्सएप सेवाओं के माध्यम से पढ़ाया जाएगा। ठीक है, त्रिपुरा के सीएम है विप्लव कुमार देव और यहाँ के गवर्नर हैं रमेश बैस। ठीक है, क्लियर है। चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा, अंतर्राष्ट्रीय विधवा दिवस इंटरनेशनल विडोज डे कब मनाया जाता है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, यानी 23 जून को मनाया जाता है। ठीक है, और इस बार का जो थीम है, मतलब 2020 का जो थीम है वो है I am generation equality, I am generation equality realising women's right. ठीक है, रियलाइजिंग वुमेन्स राइट। क्लियर है। इस दिवस का मनाने के पीछे यह उद्देश्य है कि जो विधवाएं नारी हैं उनकी स्थिति में सुधार लाया जाए और लोगों में जागरूकता फैलाया जाए। अगला क्वेश्चन है, यूको बैंक ने बीमा उत्पाद बेचने के लिए किस बीमा कंपनियों के साथ समझौता किया है? ऑप्शंस है SBI life insurance company, Oriental insurance company, Religare insurance company, Star Health and Allied insurance company. तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई, यानी ये चारों के साथ इन्होंने समझौता किया है। क्लियर है। अगर हम बात यूको बैंक की कर लेते हैं तो यूको बैंक का गठन 1943 ईस्वी में हुआ है और इसका जो हेडक्वार्टर है वो कोलकाता में है। ठीक है, और इसका जो टैगलाइन है वो है ऑनर्स योर ट्रस्ट। क्लियर है। चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, अमेरिका के सरकारी बॉन्ड खरीदने वाले देशों में भारत कौन से स्थान पर रहा है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी भारत बारहवें स्थान पर रहा है। याद रखिएगा, पहले स्थान पर रहा है जापान और दूसरे स्थान पर रहा है चाइना और तीसरे स्थान पर रहा है ब्रिटेन। क्लियर है। चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, भारतीय कार्यालय पेशेवर जोखिम प्रबंधकों के अंतर्राष्ट्रीय संघ P R P R M I A के नए मुख्य कार्यकारी अधिकारी कौन नियुक्त हुए हैं? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, यानी डॉक्टर नीरकर प्रधान। ठीक है, अगर हम बात पी आर एम आई ए की कर लेते हैं तो इसका फुल फॉर्म है professional risk managers international association. Clear है, जिसका गठन 2002 ईस्वी में किया गया है और इसका जो हेडक्वार्टर है वो यूएसए में है। क्लियर है। चलिए अगला क्वेश्चन है, किस बैंक ने स्वास्थ्य कार्ड लॉन्च करने के लिए फिटनेस स्टार्टअप एफोर्ड प्लान के साथ साझेदारी की है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, यानी यस बैंक के द्वारा ये किया गया है। अगर हम बात यस बैंक की कर लेते हैं तो यस बैंक का जो गठन है वो 2004 में हुआ है। इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है और इसके जो अभी तत्कालीन अध्यक्ष हैं उनका नाम है सुनील मेहता। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, किसने भारत के पहले virtual health care and hygiene expo 2020 का उद्घाटन किया है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी मनसुख मंडाविया ने। ठीक है, मनसुख मंडाविया की बात करते हैं तो ये अभी फिलहाल में जहाज रानी और रसायन एवं उर्वरक मंत्रालय में राज्य मंत्री हैं, स्वतंत्र प्रभाव के। ठीक है, इस एक्सपो का आयोजन, ठीक है, किसके द्वारा किया गया है? फिक्की के द्वारा किया गया है, मतलब F I C C I, federation of Indian chambers of commerce and industry के द्वारा किया गया है। और इसका जो उद्देश्य है वो है स्वास्थ्य और स्वच्छता जैसे प्रयासों को बढ़ावा देना। क्लियर है? अगर अभी तक आपको वीडियो पसंद आ रहा होगा तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा और साथ ही साथ आप कमेंट करके बताइएगा कि आपको यह हमारा वीडियो कैसा लग रहा है। अगला क्वेश्चन है हमारा, किस संगठन को liquid cooling and heating garments LCHG के लिए पेटेंट मिल गया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, यानी इसरो को मिला है। ठीक है, ये जो LCHG है वो है क्या? यह एक प्रकार का फिटिंग सूट है जो अंतरिक्ष यात्रियों के द्वारा पहना जाता है। अगर हम बात इसरो की कर लेते हैं तो इसरो है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, जिसका कि हेडक्वार्टर कहाँ है? बेंगलुरु में है। ठीक है, और इसका गठन कब हुआ था? 15 अगस्त 1969 को। अभी तत्कालीन इसके अध्यक्ष के नाम है के सिवन। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, आयुष मंत्रालय ने योग के अभ्यास को बढ़ावा देने के लिए किसे चुना है? तो इसका जो सही आंसर है वो है option number B, Anushka Sharma को चुना है इन्होंने। अगर हम बात अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस की कर लेते हैं तो अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस जो है वो 21 जून को मनाया जाता है। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा, किस स्पोर्ट्स एकेडमी को Khelo India sports centre for excellence के लिए चुना गया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, यानी नागालैंड स्पोर्ट्स एकेडमी को चुना गया है। आइए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा, कौन सी राज्य सरकार गरीबों के लिए इंदिरा रसोई योजना शुरू करेगी? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, यानी राजस्थान के द्वारा ये शुरू किया जाएगा। इसमें गरीबों को रियायती दरों पर भोजन उपलब्ध कराया जाएगा। ठीक है, राजस्थान की अगर बात कर लेते हैं तो राजस्थान के मुख्यमंत्री हैं अशोक गहलोत और यहाँ के राज्यपाल का नाम है कलराज मिश्रा।
क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, किस आईआईटीएन ने, किस आईआईटी ने इंडियन रिसीवर चिप ध्रुवा विकसित किया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है आईआईटी बॉम्बे, यानी ऑप्शन नंबर बी। इस चिप का इस्तेमाल जो होगा वो मोबाइल फोन और गैजेट में देश में लोकेशन की जानकारी और मार्ग खोजने के लिए किया जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने निष्ठा विद्युत मित्र योजना शुरू की है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, यानी मध्य प्रदेश के द्वारा ये शुरू किया गया है। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री का नाम है शिवराज सिंह चौहान। अगला क्वेश्चन है, किससे, किसने युक्ति 2.0 प्लेटफॉर्म को वर्चुअली लॉन्च किया है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, रमेश पोखरियाल के द्वारा ये लॉन्च किया गया है। रमेश पोखरियाल अभी फिलहाल में हमारे केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री हैं। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है, भारत फिलिस्तीन शरणार्थियों के लिए यूएनआरडब्ल्यूए को कितने मिलियन डॉलर की सहायता राशि देगा? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा 10 मिलियन डॉलर, यानी ऑप्शन नंबर सी। अगर हम यूएनआरडब्ल्यूए की बात कर लेते हैं तो यूएनआरडब्ल्यूए का मतलब है United Nation Relief and Work Agency, ठीक है, जिसका एस्टेब्लिशमेंट उन्नीस सौ उनचास में किया गया था। अगला क्वेश्चन है, किस बैंक ने सूक्ष्म उद्यमियों के लिए केबीएल माइक्रो मित्रा सुविधा शुरू की है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number D, Karnataka bank. अगर हम कर्नाटक बैंक ही कर लेते हैं बात तो कर्नाटक बैंक 1924 में गठन हुआ था इसका। इसका जो हेडक्वार्टर है वो बेंगलुरु में है और इस बैंक का जो टैगलाइन है वो है your family bank across India. Clear है? चलिए अब अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, Indian financial technology and allied services A F I F T S के नए अध्यक्ष कौन नियुक्त हुए हैं? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी टी रवि शंकर। क्लियर है? अगर हम I F T S की बात कर लेते हैं तो इसका फुल फॉर्म होता है Indian financial technology and allied services, ठीक है, जिसका हेडक्वार्टर कहाँ है? मुंबई में है। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने किस नाम से अंतरिक्ष संस्थान को मंजूरी दी है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी इन स्पेस। इन स्पेस की अगर फुल फॉर्म की बात करते हैं तो I stand for Indian, N stand for national, space promotion and authorisation centre. Clear है? चलिए अगला क्वेश्चन है, किस राज्य ने 2020 का ई पंचायत पुरस्कार जीता है? इसका जो सही आंसर है वो है हिमाचल प्रदेश। ये याद रखिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किसी न किसी एग्जाम में जरूर पूछा जाएगा कि 2020 का ई पंचायत पुरस्कार किसने जीता है, तो सही आंसर हो जाएगा हिमाचल प्रदेश।
अगला क्वेश्चन है, प्रज्ञान भारती योजना किस राज्य ने शुरू किया है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, असम। इस योजना का उद्देश्य क्या है? इस योजना का उद्देश्य है कि वित्तीय कठिनाइयों का सामना कर रहे छात्रों को वित्तीय सहायता प्रदान करना है। क्लियर है? अगर हम बात असम की कर लेते हैं तो यहाँ के मुख्यमंत्री का नाम है सर्बानंद सोनोवाल और यहाँ के राज्यपाल का नाम है जगदीश मुखी। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने कितने करोड़ रुपए के पशुपालन बुनियादी ढांचा विकास कोष की घोषणा की है? तो इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, पंद्रह हजार। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है, माली गणराज्य ने किसे 500 मेगावाट सोलर पार्क परियोजना सौंपी है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, एनटीपीसी को उसने ये परियोजना सौंपी है। अगर हम बात एनटीपीसी की कर लेते हैं तो एनटीपीसी का फुल फॉर्म होता है national thermal power corporation limited, ठीक है, जिसका गठन 1975 में किया गया है और इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है। और अभी जो तत्कालीन इसके एमडी हैं, मतलब मैनेजिंग डायरेक्टर हैं, उनका नाम है गुरदीप सिंह। ठीक है, क्या नाम है? गुरदीप सिंह। क्लियर है? चलिए अगर हम बात माली की कर लेते हैं तो माली एक अफ्रीका महादेश में स्थित एक देश है जिसकी राजधानी है बमाको। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है, आईबीएम ने skill build reignite platform launch करने के लिए किसके साथ समझौता किया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, एमएसडीई के द्वारा। एमएसडीई का मतलब है ministry of skill development and entrepreneurship. ठीक है, आईबीएम की बात करते हैं तो आईबीएम का फुल फॉर्म होता है इंटरनेशनल बिजनेस मशीन्स कॉर्पोरेशन। ठीक है, जिसका कि गठन 1911 में हुआ है और इसका जो हेडक्वार्टर है वो न्यूयॉर्क में है। कौन सा राज्य कोविड उन्नीस के लिए आइसोलेशन इकाइयों वाला रेल डिब्बों का परिचालन करने वाला पहला राज्य बना है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, यानी उत्तर प्रदेश। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत के बाहर दुनिया का पहला योग विश्वविद्यालय किस देश में शुरू किया गया है? यह भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसका जो आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, यानी अमेरिका में शुरू किया गया है। अगला क्वेश्चन है, किस फुटबॉल क्लब ने अपना छठा इटालियन कप खिताब जीता है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, नेपोली के द्वारा ये जीता गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में मेरापी ज्वालामुखी फटा है, यह किस देश में है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, इंडोनेशिया में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य ने मुख्यमंत्री मातृ पुष्टि उपहार योजना शुरू की है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, यानी ये त्रिपुरा के द्वारा शुरू किया गया है। और इस योजना का उद्देश्य है कि जितनी भी गर्भवती महिलाएं हैं, ठीक है, उनको स्तनपान कराने के लिए पोषण किट प्रोवाइड करना है ताकि मृत्यु दर और कुपोषण दर कम हो सके। क्लियर है? अगर त्रिपुरा की बात करते हैं तो त्रिपुरा के मुख्यमंत्री का नाम है विप्लव कुमार देव और यहाँ के राज्यपाल का नाम है रमेश बैस।
क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में जारी विश्व में सबसे तेज टॉप 500 सुपर कंप्यूटर की लिस्ट में कौन सा देश टॉप पर रहा है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, यानी जापान रहा है। ठीक है, दुनिया का सबसे तेज कंप्यूटर का नाम क्या है? फुगाकू है और ये जापान का है। क्लियर है? जापान की अगर बात कर लेते हैं तो यहाँ के प्रधानमंत्री का नाम क्या है? Shinzo Abe. क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, कौन मैरीब्लोन क्रिकेट क्लब एमसीसी के 223 सालों के इतिहास में अध्यक्ष बनने वाली पहली महिला बन गई हैं? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, यानी क्लेयर कोनोर। ठीक है, और ये इंग्लैंड की पूर्व महिला कप्तान भी हैं। ठीक है, अगर हम बात एमसीसी की कर लेते हैं तो इसका गठन सत्रह सौ सतासी में हुआ है और इसका जो हेडक्वार्टर है वो है लंदन यूके में। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है, ड्रोन के जरिए टिड्डी नियंत्रण करने वाला पहला देश कौन सा बन गया है? तो ये कौन सा देश है? ऑप्शन नंबर बी, यानी भारत। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में जारी वार्षिक टीबी रिपोर्ट 2020 में टीबी रोगी कितने प्रतिशत बढ़ गए हैं? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, यानी 14% इंक्रीमेंट हो गया है टीबी पेशेंट में। क्लियर है? चलिए अब अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत का कौन सा एयरपोर्ट अपने नए रनवे पर aviation weather monitoring system AWMS स्थापित करने वाला बन गया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है Bengaluru international airport limited. Clear है? चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, किस फुटबॉल क्लब ने इंग्लिश प्रीमियर लीग 2019-20 का खिताब जीता है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, यानी लिवरपूल के द्वारा ये जीता गया है। अगला क्वेश्चन है, किसने नेविगेटिंग द न्यू नॉर्मल अभियान शुरू किया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, यानी नीति आयोग के द्वारा ये शुरू किया गया है। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने निवेश को बढ़ावा देने के लिए महापरवाना योजना शुरू किया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, यानी महाराष्ट्र। अगर हम महाराष्ट्र की बात करते हैं तो महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री का नाम है उद्धव ठाकरे और यहाँ के राज्यपाल का नाम है भगत सिंह कोश्यारी। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, नासा ने वाशिंगटन डीसी स्थित अपने मुख्यालय का नाम किसके नाम पर रखने की घोषणा की है? तो इसका जो सही आंसर है वो है option number A, Mary W Jackson के नाम पे रखने की घोषणा की है। अगर हम बात नासा की कर लेते हैं तो नासा का फुल फॉर्म है national aeronautics and space administration, जिसका गठन उन्नीस सौ अंठावन में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सूक्ष्म लघु एवं मझौले आकार के उद्यमों का दिवस मतलब micro small and medium enterprise enterprises day कब मनाया जाता है? तो इसका जो सही आंसर है वो है 27 जून, यानी option number D. Next question है, हाल ही में विजडन इंडिया द्वारा किए गए एक सर्वेक्षण के अनुसार किस खिलाड़ी को अब तक का सबसे महान भारतीय टेस्ट बल्लेबाज माना गया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है option number B, Rahul Dravid को माना गया है। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा, कौन सा देश फीफा महिला विश्व कप 2023 की मेजबानी करेगा? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, यानी ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड दोनों मिलकर ये मेजबानी करेगा। ठीक है, अगर हम बात फीफा की कर लेते हैं तो फीफा का गठन 1904 ईस्वी में किया गया है और इसका जो हेडक्वार्टर है वो है ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में। ठीक है, और ये फीफा के अध्यक्ष के नाम है जियानी इन्फेंटिनो। ठीक है, जियानी इन्फेंटिनो। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, किस बैंक ने युवा पे मोबाइल ऐप लॉन्च करने के लिए यूडीएमए के साथ साझेदारी किया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, यानी यस बैंक। अगला क्वेश्चन है हमारा, हैशटैग मी टू नामक पुस्तक को लॉन्च किया गया है, इस पुस्तक के लेखक कौन है? तो इस पुस्तक के लेखक हैं करण पुरी, यानी ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फ्लिपकार्ट के सह संस्थापक सचिन बंसल की फाइनेंशियल सर्विसेज स्टार्टअप कंपनी ने उपभोक्ताओं को पर्सनल लोन प्रदान करने के लिए किस नाम से एक मोबाइल ऐप लॉन्च किया है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number A, Nabi lending के नाम से एक ऐप लॉन्च किया गया है। अगला क्वेश्चन है, 100% कचरे का निपटारा करने वाला देश का पहला राज्य कौन बन गया है? तो यह है ऑप्शन नंबर बी, यानी छत्तीसगढ़ बन गया है। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है, किस राज्य ने पशुधन न्याय योजना शुरू की है? तो यह भी छत्तीसगढ़ के द्वारा किया गया है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, छत्तीसगढ़। और इसका उद्देश्य है गौ पालन को बढ़ावा देना। अगर हम बात छत्तीसगढ़ की कर लेते हैं तो इसका गठन 1 नवंबर 2000 को किया गया था। यहाँ के सीएम का नाम है भूपेश बघेल। ठीक है, छत्तीसगढ़ से एक और चीज याद रखिएगा कि यहाँ के द्वारा यहीं छत्तीसगढ़ में ही आदर्श आदर्श पुलिस स्टेशन योजना भी शुरू किया गया है। अगला क्वेश्चन है, किस अंतर्राष्ट्रीय खेल संगठन ने एक online tool road to Tokyo launch किया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है option number B, IAAF. IAAF की अगर हम बात करते हैं तो इसका फुल फॉर्म है international association of athletes federation. इसका एस्टैब्लिशमेंट 1912 में किया गया है और इसका हेडक्वार्टर है मोनाको में। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, कोविड उन्नीस महामारी के बीच किस अंतर्राष्ट्रीय संगठन ने गरीबी उन्मूलन के लिए गठबंधन लॉन्च किया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, यानी यूएन के द्वारा शुरू किया गया है, यूनाइटेड नेशन के द्वारा शुरू किया गया है। अगर हम बात यूनाइटेड नेशंस की कर लेते हैं तो इसका गठन 24 अक्टूबर 1945 को किया गया है। ठीक है, इसका हेडक्वार्टर है न्यूयॉर्क में। अभी फिलहाल इसके मेंबर कंट्री हैं एक सौ तिरानवे और इनके जो अध्यक्ष हैं उनका नाम है एंटोनियो गुटेरस।
Antonio Guterres. Clear है? तो आशा करता हूं आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा और साथ ही साथ कमेंट कर कर बताइएगा कि ये वीडियो आपको कैसा लगा। ये चार वीडियो देख लेने के बाद आपके पूरे मंथ के ऑलमोस्ट सारे Current affairs कंप्लीट हो जाएंगे और आप अपने exam में काफ़ी कंफर्टेबल फील करेंगे। तो ठीक है, फिर अगले वीडियो में आपसे Current affairs के अगले वीडियोज में मिलता हूं। एक से सात तारीख के Current affairs का वीडियोज आपको आठ तारीख को मिल जाएगा। क्लियर है? अगर आप साथ ही साथ और कुछ अन्य exams की तैयारी कर रहे हैं, जैसे रेलवे हो गया, बिहार एसआई हो गया, चाहे और भी कोई भी अन्य exam की तैयारी कर रहे हैं, तो साथ ही साथ आपके उससे भी रिलेटेड वीडियोज हमारे चैनल पे उपलब्ध हैं, आप जाकर देख सकते हैं। Thanks for watching.